शिवा समराट का नाम सोना के मूँ से सुनकर हैरान हो गए उन्हें सोना से इस सवाल की उम्मीद नहीं थी सोना को एहसास हुआ उसने कुछ जादा ही जल्दी में उनसे समराट के बारे में बूच लिया है वो नर्वस हो गई वो अपनी उंगलियों को आपस में उलजाने लगी उसने हकलाते हुए कहा पापा जी हमारा मतलब है हमें इतना वक्त हो गया इस घर में रहते हमने अब तक आपके दोनों बेटों को साथ में कभी नहीं देखा हमने इनसे पूछा भी कि बात क्या है लेकिन उन्होंने हमें कुछ भी नहीं बताया हम जानना चाहते हैं कि आखिर उनके बीच क्या परिशानी है कहते हुए वो शिवा की आँखों में देखने की कोशिश कर रही थी ताकि शिवा को उसकी बातों पर यकीन हो और वो अच्छे से अपने बहाने पर टिकी रहे पर अगले ही पल उसका सारा confidence हवा हो गया जब शिवा ने कहा नहीं मैं नहीं जानता उन दोनों के बीच क्या परिशानी है और ना मैंने कभी जानने की कोशिश की वो दोनों अब बड़े हो चुके हैं और अपनी जिंदगी के फैंसले खुद ले सकते हैं बलकि मैं तुम्हें भी यही सला दूंगा कि तुम आंश और समराट के बीच में मत ही आओ ये कहते हुए वो सोना को अपनी गहरी आँखों से देख रहे थे सोना उनकी नजरों तले बहुत ही घबरा गई थी उसे समझ नहीं आ रहा था अब वो आगे बात को कैसे बढ़ाए सोना बोली सोथ सोना अगर तुम्हें समराट की कमजोरी के बारे में पता चला तो तेरे लिए उसे हराना आसान हो जाएगा लेकिन पापा जी ने तो कह दिया उन्हें कुछ भी नहीं पता अब हम क्या करें शिवा उसे खुद से ही बात करते देख रहा था उसने अपना गला साफ किया ताकि सोना अपनी खयालों की दुनिया से बाहर आ सके उसने कहा बहु क्या तुम्हें और भी कुछ जानना है अगर नहीं तो तुम अब जा सकती हो मुझे थोड़ा आराम करना है और उसने अपना चश्मा साइड में रखा शिवा से भी कोई मदद ना पाकर सोना उदास हो गई वो वहां से चली गई उसके जाने के बाद शिवा दर्वाजे को अपनी गहरी आँखों से देखने लगे सोना को जो चाहिए था वो उसे नहीं मिला इसलिए वो बहुत उदास थी उसे समराट की कमजोरी के बारे में जानना था क्योंकि वो उसके साथ वही खेल खेलना जादी थी जो समराट ने उसके साथ खेला था आदित्ते का इस्तमाल करके लेकिन अब सब खत्म हो चुका था शाम छे बजे सोना कमरे में बैठ कर कुछ सोच रही थी तब ही उसके दर्वाजे पर किसी ने दस तक दी सोना ये सुनकर दर्वाजे की तरफ देखने लगी वो बैठ से खड़ी हुई और दर्वाजे की तरफ बढ़ गई उसने दर्वाजा खोला और उसकी भौहे सी कुड़ गई वो दर्वाजे से सर बाहर करके इधर उदर देखने लगी लेकिन बाहर कोई भी नहीं था उसने कहा ये किसने गिया? वो अंदर जाने को थी कि तभी उसके कानों में सिया जिया के धीमी हसी की आवाज आई सोना मुस्कुराते हुए उस आवाज की तरफ पढ़ गई उसने थोड़ी तेज आवाज में कहा ओ, तो हमारे साथ हाइडन सीक का खेल खेला जा रहा है और वो दबे पाओ उनकी तरफ पढ़ गई सिया और जिया कॉरिडोर में रखे बड़े से गमले के पीछे छुप कर सोना के बाहर आने का वेट कर रही थी सोना उनके पास पहुची ही थी कि सिया और जिया वहाँ से भागते हुए बूली मामी हमें पकड़ कर दिखाओ सोना उनके पीछे भागते हुए बूली रुको हम अभी तुम दोनों को पकड़ कर बताते हैं सिया और जिया खिलखिला आते हुए भाग कर नीचे आ गई वो तीनों लिविंग रूम में पकड़म पकड़ाई खेलने लगी कभी सोना उनके पीछे भागती तो कभी सिया और जिया उसके पीछे भागती सोना ने सिया को पकड़ा और उसे गोल खुमाते हुए कहा पकड़ लिया और सिया खिलखिला कर हसने लगी जिया ने कहा मामी मुझे भी राउंड राउंड घूमना है वे तीनों फिर से पूरे घर में खेलने लगी अभी सोना उनके पीछे भाग ही रही थी कि सामने से आ रहे किसी इंसान से तकरा गई सामने वाले ने उसकी बाजू को पकड़ कर उसे सीधा कर दिया सोना ने उस इंसान को देखा और उसके चेहरे की चमक गायब हो गई वो कोई और नहीं बलकि करन सिंग था करन उसे देखकर अजीब तरह से मुस्कुरा रहा था सोना ने उसके हाथ से अपनी बाजू छुडाई और दूर होकर खड़ी हो गई सिया जिया भी उसके पास आकर खड़ी हो गई करन बच्चों को देखकर उनके लेवल में जुकते हुए बोला क्या मैं भी तुम लोगों को जॉइन कर सकता हूँ? प्लीज सिया और जिया कुछ कहते उससे पहले सोना ने कहा सिया, जिया, चलो यहाँ से तुम्हारी मामी तुम्हारे लिए हॉट चॉकलिट मिल्क बनाएंगी हॉट चॉकलिट मिल्क का नाम सुनकर सिया जिया एकसाइटिड हो गई सोना करन को घूरते हुए वहां से सिया और जिया को ले गई उनके जाने के बाद करल उसे अपने सक्त चहरे के साथ घोरने लगा सोना किचन में आ गई उसने सिया जिया को काउंटर पर बैठाया और उनके लिए हाट चॉकलेट मिल्क तयार करने लगी शाम हो रही थी इसलिए उसने डिनर बनाने का फैंसला किया वो अभी डिनर तयार कर ही रही थी किरिहान किचन में सोना के पास आ गया उसके हाथ में एक कैमरा था और सोना वेज़ेटेबल कट कर रही थी उसने सोना को देखकर कैमरा में उसे वेज़ेटेबल कट करते हुए उसे रिकॉर्ड करते हुए बोला भावी, इधर देखिए, ये मेरा नया कैमरा है, say hi सोना ने मुस्कुराते हुए कैमरे के सामने हाथ हिला कर hi कहा सिया और जिया ये देखकर excited होते हुए बोली वाव मामू, ये कितना cool लग रहा है, हमें भी hi कहना है रिहान ने ये सुनकर हसते हुए कैमरा उनकी तरफ खुमा लिया और उन्हें रिकॉर्ट करने लगा वो बोला अफकोस मेरी प्यारी भांजियों ये तुम्हारे लिए ही तो है से हलो सिया और जिया कैमरे के सामने मस्ती करने लगी सोना उनकी क्यूट हरकतों पर हसते हुए डिनर बनाने लगी तभी एक मेड उसके पास आकर उसकी तरफ एक बैग बढ़ाते हुए बोली माम ये आपके लिए सर ने भेजा है सर ने मुझे आपको बताने के लिए कहा है कि आप इसे पहन कर रेडी हो जाए सरकुष्टेर में आपको पिक करेंगे सोना ने ये सुना और उसे याद आया आंचने सुभा क्या कहा था तभी रिहान ने सोना की तरफ कैमरा घुमाया और उसे फिर से रिकाज करते हुए बोला सोना ने ये सुना और वो शर्मा आ गई उसके गाल लाल हो गई और वो इधर उधर देखने लगी रिहान उसे ऐसे शर्माते देखकर उसे चिड़ाते हुए बोला ए यह आपका शर्माना अगर भाई यहां होते तो मज़ा ही आ जाता आपका चेहरा शर्माते हुए कितना लाल हो जाता है और वो उसे रिकाज करने लगा सोना उसकी कैमरे पर हाथ रखते हुए बोली स्टॉप इट रिहान इसे बंद करो रिहान हसते हुए बोला नो भाबी आप शर्माते हुए कितनी क्यूट लग रही है भाई को मैं ये जरूर दिखाऊंगा सोना ने उसे पपी फेस बना कर देखा रिहान ने उसे ऐसे देखा तो कैमरा नीचे कर लिया उसने कहा अच्छा ठीक है मैं उन्हें नहीं बताऊंगा लेकिन आपको प्रॉमिस करना होगा आप जल्दी से मेरे लिए एक प्यारा सा भतीजा ला कर दोगी सोना ने उसके हाथ पर मारा और अपने बलश को छुपाने लगी सिया और जिया ने कहा मामू क्या मामी छोटा बेबी लाने वाली है रिहान ने हसते हुए कहा हाँ बेटा तुम दोनों से भी छोटा बेबी फिर हम साथ में उसके साथ खेलेंगे सोना ने ये सुना और उसे लगा जैसे अभी जमीन फट जाए और वो उसमें समा जाए ये बच्चे भी ना तभी सिध्धी उनके पास आते हुए बोली क्या चल रहा है यहां किस बात पर इतना खुश रुआ जा रहा है और उसने सिया जीया को देखा जो फिर से हॉट चॉकलेट मिल्क इंजॉई कर रही थी रिहान ने सोना को देखा और सिध्धी के पास आकर उसके कंधे पर अपनी कोहनी टिकाते हुए बोला दी, can you believe? भाई भावी को डेट पर ले जा रही है यह कितना रोमेंटिक है ना सिध्धी ने सोना को देखा और रिहान के पेट पर अपनी कोहनी मारते हुए कहा रिहान? रिहान ने अपने पेट को पकड़ लिया और नाटक करते हुए कहा आउच दी, लगी मुझे सिध्धी अपने लिए कॉफी बनाते हुए बोली तुम उसे क्यों परिशान कर रहे हो? दिखाई नहीं दे रहा? उसे तुमारी बातों से आकवच फील हो रहा है रिहान ने सोना को देखा, जो अपने लाल गाल के साथ सूप बना रही थी रिहान ने कहा, नो भावी, ये सब मेट कर लेंगी, आप जाओ तैयार हो जाओ, वरना भाई गुस्सा हो जाएंगे तुना ने कहा, लेकिन रिहान, रिहान ने उसकी बात पूरी होने नहीं दी और उसे बाहर की तरफ ले जाने लगा उसी वक्त सिध्धी अपनी कॉफी लेकर बाहर जाने को थी, कि वो सोना से टकरा गई, और उसके हाथ की गर्म कॉफी सोना के उपर गिर गई सोना को उसके पेट के पास तुरंथ ही बहुत जलन होने लगी, सिध्धी ने परेशान होते हुए कहा सोना अपने कपड़े जाड़ते हुए बोली, कोई बात नहीं थी, कल्ती हमारी थी, हमने आपको नहीं देखा रिहान ने भी परेशान होकर कहा, भावी जाओ जाकर कपड़े बदल लो, नहीं तो ये जादा जलेगा, मैं आपके लिए दवाई लेकर आता हूँ सोना ने हां में सरही लाया और जल्दी से कमरे में आ गई, जल्दी जल्दी में उसने कमरे का दर्वाजा ऐसे ही खुला छोड़ दिया, वो सिधा वाश्रूम में चली गई, कुछ दिर बाद वो बाहर आई, शावर लेने के बाद उसकी जलन अब थोड़ी कम हो गई थी उसने देखा अंश का भेजा बैग और ओइंटमेंट के साथ रिहान ने अपना कैमरा भी टेबल पर रखा था, वो बैग लेकर चेंज करने चली गई, कुछ दिर बाद सोना एक ब्लाक नेट की डिजाइनर साड़ी पहन कर मिरर के सामने खड़ी थी, वो अपने आपको मिरर महसूस हुई, वो जल्दी से अपनी साड़ी कमर के पास से हटा कर अपने पेट को देखने लगी, जहाँ पर कॉफी से जलने की वज़े से गुलाबी निशान और हलके चाले बन गए थे, उसने गहरी सास ली, तभी उसके नजर टेबल पर रखे ओइंटमेंट पर पड़ी, उसने जल्दी से उसे उठा लिया और वो उसे अपनी जली स्किन पर अपलाई करने लगी, उसे ओइंटमेंट लगाने के साथ ही जलन से राहत मिली, सोना अपनी नजरे नीची करके सौफ्टली अपनी उंगलियों से उस जगह पर ओइंटमेंट लगा रही थी, और किसी की एक जोड़ी आँखी बहुत ध्यान से उसे ये करते हुए देख रही थी, सोना के बालों से अभी भी पानी टपक रहा था, जिससे उसके कपड़े थोड़े गीले होकर उसके शरीर से चिपक गए थे, उसके कुछ गीले बाल उसके चेहरे को छू रही थे, मिरर में सोना का और उसकी दूज जैसी सफेद कमर साफ दिखाई दे रही थी, वो आँखे सोना के चेहरे पर आ रहे अलग-अलग एकस्प्रेशन को देख रही थी, सोना के चेहरे पर कभी दर्द के, कभी रहत के और कभी रोने जैसे एकस्प्रेशन आ रही थे, जोकि काफी क्यूट लग थे, वो अपनी पल की जबकाए बिना सोना को देख रही थी, जिसे आज से पहले उसने कभी इस तरह का नजारा नहीं देखा हो, सोना ने अच्छे से ओइंटमेंट लगा लिया और अपने कपड़े को ठीक करते हुए बोली, महादेव का शुकर है, जादा नहीं जला, नहीं प्राबलम हो सकती थी, ये कहते हुए उसने लंबी सांस ली और अपना सर उपर किया, उसके नजर जैसे ही मिरर पर बन रही परचाई पर पड़ी, उसका पूरा शरीर ठंडा पड़ गया, उसने जल्दी से अपने कपड़े ठीक किये और पीछे पलट कर गुस्ते से उस शक को घूरने लगी, जो उसे ना जाने कब से देख रहा था, सोना को याद आया वो कितनी देर से मिरर के सामने खड़े होकर अपने पेट पर ओइंटमेंट लगा रही थी, उसका चेहरा गुस्से से लाल हो गया, सोना उसके उपर लगबग चिलाते हुए बोली, तुमारी हिम आ रहा था, तभी उसका फोन बजने लगा, उसने फोन पिक किया तो सामने से क्रिश ने कहा, सर, सारी अरेंजमेंट हो गई है, अंश ने कहा, ओके, उसने फोन काटा और अपनी भारी आवास में कहा, बीवी, आज तुमें ऐसा सर्प्राइज मिलेगा, जिसे तुम जिन्द पर हैरानी हुई, समराट अपनी बिजनस मीटिंग से घर आ गया था, वो थोड़ा नशे में था, जिससे उसके पैर लड़ खड़ा रहे थे, वो कॉरिडूर से अपने कमरे में जा रहा था, लेकिन अंश के कमरे के हलके खुले दर्वाजे में, उसे सोना मिरर के सामने खड क्या वो सोना की खुबसूर्ती में इतना खो गया था, कि उसे पता ही नहीं चला, वो कब उसकी तरफ बढ़ने लगा, समराट अपनी हैरानी को छुपाते हुए, अपने चेहरे पर मुस्कान लाते हुए बोला, क्या इत्तिफाक की बात है, मैं तो तुमसे मिलना चाह रहा था, और तुम मुझे दिख गई, अब तुम्हें देखी लिया है तो सोचा, हलो कह दू, हलो मिसिस राइजादा, समराट ने अपने दोनों हाथों को पॉकेट में डालते हुए कहा, सोना ये सुनकर दूसरी तरफ देखने लगी, उसे समराट से शराब की स्मेल आ रही थी, वैसे एक बात कहूं, तुम्हें दर्वाजा खुला नहीं छोड़ना चाहिए था, भगवान का शुक्र करो कि आज मैं आ गया, अगर मेरी जगए कोई और होता तो पक्का तुम्हारी इस खुबसूरती को देख कर उसके नियत खराब हो जाती, यूनो ना, समाना बहुत खर तुम्हें को देखते हुए फिर से बोला, भगवान ने बहुत फुरसत से बनाया है तुम्हें, उपर से नीचे तक सब कुछ एक दम परफेक्ट है, तुम्हें इस तरह देखकर आज समझ में आया, क्यों अन्श और करन तुम्हारे लिए पागल है, कहते हुए समराठ की आ गटिया और बेहुदा बाते सुनने का, समराठ अपनी आँखों में बेचारों वाला भाव लाते हुए बोला, ओहो मिस्स राइजादा, आप तो नाराज हो गए, मैं तो बस आपकी खुबसूरती की तारीफ कर रहा था, और आप है कि नाराज हो रही है, कहते हुए समराठ अपने सोना के चेहरे को छूने के लिए अपना हाथ बढ़ाया, वो अपनी आँखों में अजीब से भाव के साथ बोला, सच में तुम इतनी खुबसूरत होगी, मन कर रहा है मैं तुम्हें अभी अंश से, वो आगे कुछ बोल पाता, उससे पहले समराठ को अपने गाल पर के लिए उसे थपड मारा था, थपड इतना जोरदार था कि समराठ के होट के किनारे से खुन आने लगा, समराठ को जब रियलाइज हुआ कि उसने सोना से किस तरह बाद की, उससे अपने शब्दों पर एक पल के लिए हैरानी हुई, लेकिन अब बहुत देर हो चुकी थी, उसके गलत बहेवियर के लिए सोना ने अभी अभी उसे थपड मारा था, लेकिन वो नशे में था, इसलिए उसने इस खयाल को जटक दिया कि वो गलत था, वो सोना को गुस्से से घूरते हुए बोला, तुम्हारी हिम्मत कैसे हुई मुझे थपड, वो इतना ही बोल पाया था, कि उसके दूसरे गाल पर भी जोरदार थपड़ा कर लगा, अब समराट को जैसे होश आया हो, उसका नशा एक पल में ही उतर गया, सोना गुस्से से बोली, तुम अपनी हद में रहो समराट, भूलो मत हम सोना अंच राइज़ादा हैं, तुम्हारे छोटे भाई की पत गया, और उसकी आंखी आंसू से भर गई, लेकिन वो बिना पलक जपकाए समराट की आंखों में देख रही थी, सोना ने आगी कहा, हम अब ये सब बरदाश्त नहीं कर सकते, हम अभी अंच को तुम्हारे बारे में सब बता देंगे, उसके बाद वो हमारे साथ कुछ भी कर लिया, सोना ने तेज आवाज में कहा, समराट, समराट ने उसके मूँ पर हाथ रखा और उसे दीवार से लगाते हुए बोला, तुम्हारी इतनी हिम्मत बढ़ गई हाँ, सोना अपनी बड़ी बड़ी आखों से समराट को हैरानी से देख रही थी, क्योंकि उसे समराट से इस हरकत की उम्मीद नहीं थी, समराट सोना के एक दम करीब खड़ा था, समराट ने गुस्ते से कहा, तुम्हें लगता है समराट रायजादा किसी से डरता है, अगर मैं चाहूं तो अभी तुम्हारे भाई को इस दुनिया से गायब कर सकता हूँ, समझी तुम, इसलिए हिल रहा था, सोना की आँखों से अब आंसू की बूदे टपक कर उसके गाल पर फिसलने लगी, सोना की आँखे लाल हो गई थी, और उसका शरीर डर से काप रहा था, समराट ने उसे छट पटाता देखकर उसकी कमर को और कसके पकड़ लिया, और उसे अपने पास खीचते ह हुए बोला, बहुत बड़ी गलती कर दी समराट रायजादा के उपर हाथ उठा कर, तुम्हें बहुत घमंड है ना अपनी खुबसूरती पर, अब तुम इंतजार करो उस दिन का, जब मैं तुम्हारे इस घमंड को अपने पैरो तले कुचल दूँगा, ऐसा हाल करूँग वह तुम्हारा कि तुम जिस पती के दम पर इतना उचल रही हो, वो भी तुमसे नफरत करेगा, उसने सोना को दूर धक्का दे दिया, सोना दो कदम पीछे हट गई, समराट ने गुस्से से उसे देखा और वहां से जाने लगा, तभी सोना की आवाज उसके कानों में लिए, सोना ने कहा, कितने घटिया हो तुम समराट राइजादा, हमने आज से पहले कभी तुम्हारे जैसा इनसान नहीं देखा, सोना उसके सामने आकर खड़े होकर उसकी आँखों में देखते हुए बोली, तुम्हें शर्म आनी चाहिए समराट, हमें अब तक लग रहा तुम इसलिए आन्श को बरबाद होते देखना चाहते हो, क्योंकि उसने तुम्हारे प्यार की जान ले ली, और हम भी कहीं न कहीं ये सोचते थे, कि आन्श ने तुम्हारे साथ बहुत गलत किया है, पर तुम किसी के लायक हो, तुम आन्श से जैलेस हो, कि वो तुमसे छो चाले नहीं चलते, तुमने हमारी कमजोरी का फाइदा उठाया, हमारा इस्तिमाल किया, कितने कायर हो तुम, हमें तुम पर तरस आता था, कि कैसे तुमने अन्श की वजह से अपने बच्चे और अपने प्यार को खो दिया, लेकिन अब हमें तुमसे घिन आ रही है, जबड़ा कस गया, सोना ये कैसे बोल सकती थी, वो जानती ही क्या है उस लड़की और समराट के बारे में, वो आज भी उससे बहुत प्यार करता है, सोना की बातों ने उसे वास्त्विक्ता में ला दिया था, लेकिन समराट ये मानने के लिए तैयार नहीं था, कि वो आंच जबड़ाल से होकर कमरे से बाहर चला गया, उसके जाने के बाद सोना ने दरौजा बंद किया और कस के अपनी आँखों को बंद कर लिया, उसने अब तक जो आसू अपनी आँखों में रोक रखे थे, वो बेहने लगे, वो रोते हुए दरवाजे से टिक कर बैट गई, उस उसकी नजर उसके कमरे से बाहर आते समराट के उपर पड़ी और वो अपनी जगह पर रुख गया समराट भी कमरे से बाहर निकल कर लिविंग रूम की तरफ बढ़ रहा था उससे पांच कदम की दूरी पर ही उसे कोई अपनी तरफ आता दिखाई दिया समराट और अंश एक कमरे से बाहर आते दिखा तो उसका कुसा साथवे आसमान पर पहुँच गया समराट को जो सोना के सुनाई जाने से पहले से ही फ्रस्ट्रेट था वो अंश का सवाल सुनकर उसके पास आते हुए बोला तुम अपनी बीवी से ये सवाल क्यों नहीं करते अंश उसने अपने पती के भाई को पीट पीछे अपने कमरे में क्यों बुलाया था उसने इतना कहा ही था कि अंश ने उसके गले को पकड़ कर दीवार से लगा दिया समराट ने जो कहा था वो सुनने में ही कितना आजीब लग रहा था और ये बात तो सोना के लिए थी अंश कैसे गुस्ताना करता अंश अपनी पकड़ उसके गले पर कसते हुए एक एक शब्द पर जोर देते हुए बोला हो डियर यू तुम्हारी हिम्मत कैसे हुई मेरी बीवी के बारे में बखवास करने की समराट की सांसें उसके गले में अटक रही थी वो खुद को छुडाने के लिए अंश के ह लियान से खीच कर बाहर निकाला अभी समराट सभल नहीं पाया था कि अंश ने तलवार को उसकी गरदन पर रखा समराच अपनी लाल आखों से उसकी आखों में देखने लगा अंश ने उसके गले पर तलवार का दबाव बनाते हुए कहा जुबान सम्हाल कर समराट तुम्हें अपने सामने देख कर मैंने खुद को कैसे रोक रखा है ये सिर्फ मुझे पता है अगर हम इस वक्त हवेली में नहीं होते तो कब का मैं तुम्हारी जान ले लेता अगली बार मेरी बीवी का जिक्र तक तुम्हारी जुबान पर आया ना समराट तो अंश बोल ही रहा था कि समराट ने उसे अपनी पूरी ताकत से धक्का दिया और उसकी आँखों में देखते हुए बोला तो क्या कर लोगे हाँ एक बीवी तो तुमसे सम्हाली नहीं जाती बहुत करते हो मेरी जानने नहीं की हिम्मत है तो मेरी जान ले कर दिखाओ समराट ने ये कहा ही था कि अंश ने अपने हाथ में पकड़ी तलवार की नोग को समराट की सीने में रखकर उसे धसाने लगा समराट अंश के ऐसे करने से पीछे हटने लगा जिससे वो फिर से दीवार से टिक गया अंश उसकी आँखों में देखते हुए बोला एक और लफ्स तुमने उसके बारे में कहा तो I swear मैं ये नहीं देखूंगा तुम कहा खड़े हो ये कहने के बाद वो समराच की आँखों में देखते हुए तलवार की नोक समराच के सीने पर गड़ाने लगा क्या अंच लेने वाला है समराच की जान? जानने के लिए सुनते रहे फोर्स ट्वाई अंच की आँखे इस वक्त पूरी नफरत से समराच को घूर रही थी तलवार की धार इतनी तेज थी कि एक सेकिंड में वो समराच की स्किन को चीरते हुए उसके अंदर घुस गई समराच की सफेद शर्ड जल्द ही लाल खुन से रंग गई उसे बहुत दर्द महसूस हो रहा था लेकिन उसके मूँ से आवास तक नहीं निकल रही थी वो बिना डरे अंच की आँखों में देख रहा था अंच अपनी खतरनाक आवाज में बोला मेरी सोना से दूर रहना नहीं तो ये तलवार अगली बार तुम्हारी करदन पर होगी और तुम्हारा सर मेरे पैरों में ये कहने के बाद उसने तलवार को साइड में फेका और जाने लगा तो समराच ने अपने दर्द को अंदेखा करके बगल की टेबल पर रखे फूल दान को पकड़ कर अंश के उपर फेका पर अंश सही समय पर नीचे जुग गया और वो फूल दान सीधा दीवार से टकरा गया सोना जो कमरे में दर्वाजे से लग कर बैठी थी वो इस आवाज को सुनकर खुद से भूली ये कैसी आवाज है बाहर क्या हो रहा है और वो कमरे से बाहर आ गई अंश ने समराज को घूर के देखा दोनों कुछ देर ऐसे ही एक दूसरे को गुस्से से घूरते रहे फिर अचानक से अंश ने आकर समराज के मुँँ पर जोरदार मुक्का मारा उसने कहा तुम अपनी हरकतों से कभी बाज नहीं आओगे समराज पीछे की तरफ जुका वो अपनी ये बेज़ती कैसे बरदाश्ट कर सकता था पहले उसे उसकी बीवी ने मारा और अब अंश ने उसके ऊपर हाथ उठाया उसने गुस्से से अंश को देखा और उसने भी अंश के मूँ पर जोरदार मुक्का मारा अंश के होटों के किनारे से खून आने लगा सोना तब तक बाहर आ चुकी थी और उन दोनों को ऐसे देख कर वो काफी घबरा गई उसकी हिम्मत नहीं हो रही थी कि वो उनके पास जाकर उने रोग सके वो अंश और समराट को पहली बार आमने सामने इस तरह देख रही थी समराट ने दूसरी बार उसे मारने के लिए हाथ उठाया ही था कि उसकी नजर अंश के पीछे से आ रहे शिवा और नेलिमा पर बड़ी और वो रुख गया लेकिन अंश ने उन्हें नहीं देखा और समराट के पेट पर जोरदार लात मार दी समराट पीछे जागिरा अंश उसके पास आया और उसके उपर लात गूसों की बरसात कर दी अंश का गुसा अब इतना बढ़ चुका था कि वो भूल गया था वो क्या कर रहा है इससे पहले कि अंश समराट को और मार पाता उसे शिवा ने कंधे से पकड़ कर दूर जटक दिया अंश ने ये नहीं देखा कि किसने उसे पीछे खीचा और उसने उसे मारने के लिए अपना हाथ उठाया लेकिन शिवा को अपने सामने देखकर वो रुख गया ये देखकर सोना की आँखे बड़ी हो गई और शिवा आंश को गुस्ते से घुर रहा था आंश की आँखे एकदम लाल थी उसने अपना हाथ नीचे कर लिया शिवा गुस्ते से बोले रुक क्यों गए? मारो मुझे भी कहते हुए शिवा ने अंश को धक्का दिया सोना ये देखकर परिशान हो गई शिवा ने समराठ को उठाया और फिक्र करते हुए पूछा समराठ तुम ठीक हो समराठ ने हां में सरहिलाया अब तक उसे काफी चोट आई थी शिवा गुस्ते से अंश की तरफ मुड़े और दात पीशते हुए तेज आवाज में बोले ये क्या पागलपन है अंश क्या तुम समराठ की जान लेना चाहते थे? पर अंश को जैसे फर्क ही नहीं पड़ा वो बहुत गुस्से से समराठ को ही घूर रहा था समराठ ने ये देखा और अपनी दर्द भरी आवाज में कहा ये क्या बताएगा डेड? मैं बताता हूँ, ये पागल हो गया है इसने बिना किसी रीजन के मुझपर तलवार से वार किया मैं तो बस कमरे में जा रहा था उसने मुझे रोका और पता नहीं क्या-क्या बोलने लगा इतना कहकर समराठ अंश को देखने लगा अंश ने ये सुनकर शिवा को देखा और अपनी सफाई देते हुए उसने कहा ये जूट बोल रहा है डेड, पहले इसने सो वो कहने वाला था कि समराठ सोना के बारे में बक्वास कर रहा था लेकिन वो रुख गया उसने समराठ को देखा जिसके होटो पर छोटी सी मुस्कान थी सोना अंश के पास आ गई और उसने उसका हाथ पकड़ लिया समराठ सामने आते हुए बोला हाँ मैंने क्या किया आंश बोलो तुम चुप की हो गए मैंने क्या किया आंश ये सुनकर एक बार फिर समराठ की तरफ बढ़ गया और उसके उपर हाथ उठाने वाला था कि उसके गाल पर एक थपड़ा कर लगा आंश अपने सामने गुस्ते से खड़ी नीलीमा को देखने लगा नीलीमा आंश के मुँपर चिलाते हुए बोली बस करो आंश और क्या करना बागी रह गया है तुम्हारा क्या आप तु इसकी जान लेकर मानेगा कई बार तुम्हारे डैड ने तुम्हें ये सब करने से मना किया फिर भी तु सुधरने का नाम नहीं ले रहा आज फिर से बिना किसी वजह से तुमने समराथ के उपर हाथ उठा दिया बोलो क्यूँ आंश ने ये सुना और उसने सोना को एक नजर देखा जो उसे ही अपनी आंसू से भरी आंखों से देख रही थी वो अपनी बाह सोना के हाथ से छुड़ा कर बिना कुछ कहे नीचे चला गया उसके पास वजह थी लेकिन वो किसी से कुछ नहीं कह सकता था क्योंकि वो ऐसा कुछ नहीं कहना चाहता था जिसे सोना के उपर बात आ जाती वो उसे अपने हातों से सजा देना चाहता था सोना उसे जाते देख रही थी उसे समझ नहीं आ रहा था अंश किस बात पर इतना गुस्सा हो गया कि उसने समराट को इस तरहे चोट पहुँचाई सिद्धी ने सोना को अंश के पीछे जाने का इशारा किया सोना जल्दी से अंश के पीछे चली गई निलिमा समराट के पास आई और उसकी चोट को देखते हुए बोली तुम ठीक हो समराट समराट ये सुनकर गुस्से से अपने कमरे में चला गया उसके जाने के बाद शिवा निलिमा से बोले निलिमा आज तो अंश ने सारी हदे पार ही कर दी है अच्छा हुआ बाबा यह नहीं है नहीं तो तुमें अच्छे से पता है वो अंश से क्या कहते समझाओ अपने बेटे को आइंदा से उसने ऐसा कुछ भी किया तो मुझसे बुरा कोई नहीं होगा यह कहने के बाद शिवा गुस्से में वहां से चले गए उनके जाने के बाद निलिमा उदास हो गई सिध्धी ने उसका हाथ पकड़ा और कहा मॉम आप शान्त हो जाएए चलिए मेरे साथ और वो उसे कमरे में ले गई इधर अंश गुस्से से हवेली के दर्वाजे को जोर से लात मारते हुए हवेली से बाहर निकल गया सोना उसके पीछे आई उसने देखा अंश अपनी कार की तरफ बढ़ रहा है सोना जल्दी से भाग कर उसके पास आ गई अंश कार में बैठ गया वो कार को स्टार्ट करता उससे पहले सोना ने अपना हाथ आगे कर दिया और हाफते हुए बोली मिस्टर राइजादा आपके हाथ पर चोट लगी है अंश ने ये सुना और अपने हाथ को देखने लगा एक ये ही थी जिसने अब तक उसके चोट को नोटिस किया था उसने गुस्से से स्टेरिंग वील पर अपनी पकड बना ली और एकसिलेटर पर पैर रखा सोना ने ये देखा और जल्दी से पैसेंजर सीट पर आकर बैठ गई अंश ने सीधा देखा और फुल स्पीड से कार हवेली से बाहर ले गया सोना ने कसकर सीट बेल्ट को पकड़ लिया क्योंकि उसे पता था अंश अब रुखने वाला नहीं था अंश इतनी तेज स्पीड से कार चला रहा था कि सोना को चक्कर आने लगे थे पर अंश उसकी सेफटी की परवाग ये बिना कार चला रहा था लगबग एक घंटे बाद कार टायर घसीटने की आवास से एक जगह पर रुखी सोना ने ये देखा और वो कार से बाहर निकल गई उसने अपने सीने पर हाथ रखा और वामिट करने लगी कुछ दिर बाद जब वो शांत हो गई तब उसने गाड़ी से पानी की बोटल निकाली और अपना चेहरा साफ किया ये देखकर अंश भी बाहर आया उसने इतनी जोर से कार का गेट बंद किया कि सूना चौक गई रात होनी की वज़े से वहाँ पर दूर दूर तक कोई नजर नहीं आ रहा था उस शांत जगे पर पानी की आवाज आ रही थी जिससे पता चल रहा था कि वो दोनों इस वक्त एक लकड़ी पूल के उपर थे उसके साथ ही मेंडक और जिंगुरों की आवाज आ रही थी ठंड का मौसम था इसलिए रीड की हड़ी को कपाने वाली ठंडी हवाएं चल रही थी स्ट्रीट लाइट की हलकी रोशनी में अंश गुस्से से सोना को घुर रहा था जो उसे ही देख रही थी उसने सोना के कंधे को पकड़ा और उसे जोर से हिलाते हुए बोला किसने कहा था तुम्हें मेरे पीछे आने के लिए सोना हकलाते हुए बोली मिस्टर राईजादा, हमारी बात सुनिए, आप बहुत गुस्से में है अंश उसे अपने करीब करते हुए बोला ओर रियली भीवी, मुझे तो पता ही नहीं था कि मैं गुस्से में हूँ थैंक यू, ये बताने के लिए कि मुझे चोट लगी है लेकिन मुझे तुम्हारे कंसरन की कोई जरूरत नहीं है ये कहने के बाद उसने सोना को दूर धक्का दिया सोना हैरानी से अंश को देखने लगी अंश अपने पीट सोना की तरफ करके, अपने दोनों हाथ कमर पर रखकर खड़ा अपने गुस्से को काबू करने की कोशिश कर रहा था उसने अपने बाल में हाथ फेरा और कार के बोनट पर मुक्का मारा सोना धीरे से उसके पास आकर उसके कंधे पर हाथ रखते हुए बोली मिस्टर राइजादा, आप शान्त हो जाएए, आप इतना गुस्सा क्यों? वो कहे ही रही थी कि अंश पीछे मुड़ा और फिर से उसके कंधे को कस के पकड़ कर अपनी करीब करते हुए बोला मैं गुस्सा क्यों कर रहा हूँ? तुम सच में यह जानना चाहती हो? तो सुनो, ये सब तुमारी वज़ए से है, मैं तुमारी वज़ए से गुस्सा हूँ, समझी तुम? सोना उसकी बात सुनकर हैरान हो गई उसे समझ नहीं आ रहा था उसने अंश को किस तरह गुस्सा दिलाया वो हैरानी से बोली हमने क्या किया? आप क्यों हमें दोश? सोना ने कहा ही था कि अंश उसकी बात पीछ में काटते हुए चिला कर बोला अब एक शब्द और नहीं इतना सब करने के बाद पूछती हो क्या गलत किया? ये कहने के बाद अंश सोना को देखने लगा जो अपनी नम आखों से उसे देख रही थी अंश ने उसके कंधों को इतना टाइटली पकड़ रखा था कि सोना को अपने कंधे में दर्द महसूस हो रहा था अंश ने उसे पीछे जटका और कहा तुम चली जाओ यहां से इससे पहले मेरे हाथों कुछ गलत हो जाए चली जाओ यहां से सोना ये सुनकर सुबकते हुए अंश को देखने लगी अंश ने उसे खुद को घूरते देखा तो अपनी आँखे छोटी करते हुए बोला क्या हुआ? तुम मुझे ऐसे घूर क्यों रही हो? तुम्हें मेरी बात समझ नहीं आ रही? अंश की बात सुनकर सोना बोली क्या आपने कबसे तुम्हारी वज़े से तुम्हारी वज़े से लगा कर रखा है? हमने नहीं कहा आपको अपने भाई के उपर हाथ उठाने के लिए इसलिए आप हमें दोश तेरा बंद करें मतलब हद है? लडाई आप दोनों भाई करें और दोश हमें दे? आंश ये सुनकर हैरान हो गया सोना उसे जवाब दे रही थी उसने कहा दीवी तुम? उसकी बात पूरी होने से पहले सोना उसको धक्का देते हुए बोली हम क्या? हाँ? हमने नहीं कहा था आपको बेवज़ा का गुस्सा करने के लिए अरे हमें तो कुछ पता भी नहीं है आप गुस्सा क्यों है? और आप है कि हमें ही बोल रहे हैं? आंश उसे गुस्से से घूर रहा था सोना उसे बोलते हुए धक्का दे रही थी और वो पीछे हटता जा रहा था सोना आगे बोली हमने कहा आपको चोट लगी है लेकिन आप हमारे उपर ही चिला रहे हैं अब इसमें भी के हमारी ही कलती है यह अच्छा है जब गुस्सा करने के लिए कोई नहीं मिलता तो हम पर बेवज़ा गुस्सा करते हैं आप जब देखो तब हमारे उपर चिलाते रहते हैं आप एक तो पता नहीं आप हमें कहा लेकर आए हैं और अप कहे रहे हैं यहां से चली जाओ कहा जाएंगे हम ज़रा बताईए तो हम इतनी रात में कहा सोना ने इतना कहा ही था कि अंश ने उसकी दोनों कलाईयों को पकड़ कर, उन्हें मरोडते हुए उसकी कमर से लगा कर गुस्से से कहा, चुप हो जाओ! अंश को सोना की बात सुनकर गुस्सा आ रहा था, उसने चिलाते हुए कहा, तुम अपनी बकवास बंद करो, अब अगर एक और शब्द तुम्हारे मूँ से निकला, तो मैं तुम्हें इस पुल से नीचे फेग दूँगा! अंश के उसकी कलाई को मरोड़ने से सोना को दर्द होने लगा था, उसने दर्द में कहा, वो अंश को देखने लगी, अंश उसकी आँखों में गुस्से से देख रहा था, जिसे देख कर वो सहम गई, अंश ने कहा, तुम खुद को समझती क्या हो, तुम से किस ने कहा कि तुम मुझसे इस तरह बात कर सकती हो? क्या अंश फिर से सोना को चोट पहुँजाएगा? कैसे बच पाएगी सोना अंश के गुस्से से? जानने के लिए सुनते रहिए Forced Wife, सिर्फ Pocket FM पर.